हेलो फ्रेंट्स जैसा कि क्रिश्मस आ रहा है तो चलिए देखते हैं कि क्रिश्मस पे हम कैसे नेल आर्ट्स कर सकते हैं सबसे पहले ये नेल आर्ट्स जिसमें हम स्नोमैन बनाएंगे अपने नेल को रेड से पेंट करिए और टिप्स को फिर वाइट कलर से पेंट करेंगे हम ने यह सेंटा अपाइ़ हरै लगाते हैं मैं यह दाड़ी के लिए वाइट-वाइट कलर लगाएंगे यह देखने हम बड़ा प्यारा लगरा कियो चांडर के लिए यह है एंड मैंने तो कोई किट मंगा रखी है जिसका मैंने इसके पहले वीडियो भी जाला था वगर आपके पास किट नहीं है तो आप फॉममेट कोई चीज लाइक टूथ पीक एंड पिन वगरा का यूज़ कर सकते हो यह डॉट्स डालने के लिए इसके लिए कोई मतलब किट ऐस कुछ रिक्वाइड नहीं है देख़ें जिसके सेंटा बन गया है इसके स्माइल भी बड़ी प्यारी लग रही है आप इस पर भी छोटे-छोटे क्लीटर सिपका सकते हैं अगर नहीं है तो आप वाइट डॉट बना सकते हैं थर्ड है यह ट्री जो क्रिस्मस ट्री होता है वो इसमें हमने नीचे वाइट बनाया है श्नौ के लिए उपर ग्रीन कलर के क्रिस्मस ट्री बनाई है जैसा कि आप देख सकते हो यह आप टूथपिक से इजली बना सकते हो डान तिंक कि इसके लिए कोई बहुत बड़ा टू हो जैसा कुछ बनाएंगे यह डॉट्स हम पुरे नेल्स पर बना सकते हैं जहां जहां आपको लग रहा है कि हां यहां पर शनौ को दिखाना है एंड उसके बाद फिर लास्ट में हम इस पर हलका हलका सा ग्लीटर भी चिपका सकते हैं थोड़ा वह सुन्दर लगेगा एंड तो अच्छा लगेगा आप जैसा कि आप देख पा रहें कितना प्यारा लग रहे हैं इसमें नीचे भी टिप्स की साइड में भी रेड कलर के डॉट्स डाल रहे हैं यह लास्ट है इसमें हमने एक क्रॉस बनाया है टेप से इसमें टेप की रिक्वाइर्मेंट है अगर यह लिए रहे हो द बिसकें अब की ऋटनाना पड़ेगा अगर आपके पास टेप है अगर नहीं है तो आप अलुकि बिएग कर सकते हैं यह लट शेपको की से ने काटके प्र रेड़ पार्ट में हम उइटotta.smann कि अ जैसे कि आप देख पा रहे हैं कितना सुंदर सा लग रहा है आप इसे भी ट्राइ करें सारे ही नेल आर्ट्स बहुत ही एजी है प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें सेर करें सब्सक्राइब करें थैंक यू